हेलो फ्रेंड्स, मैं राधिका देवांगन आज आपको बताने जा रही हूँ क्लास ट्वेल्थ आपका नवंबर का जो असाइनमेंट है, क्ला आ, ये है आपका इकोनॉमिक्स। ठीक है, देखिए सबसे पहले क्या क्वेश्चन था आपका, मार्केट प्राइस, नॉर्मल प्राइस, बाजार मूल्य समान मूल्य के बराबर होने की प्रवृत्ति रखता है, स्पष्ट कीजिए। अब देखो आप ना एक ग्राफ होगा, आप अपनी बुक कॉपी कहीं भी ऑनलाइन उसको डाउनलोड कर लेना ग्राफ को। ग्राफ में देखना जो बाजार मूल्य होता है वो लॉन्ग टर्म के लिए होता है, एक कांस्टेंट टाइप का होता है। और बाजार मूल्य रहता है ना, सामान मूल्य जो है बाजार मूल्य के आसपास इर्द गिर्द घूमते रहता है। बाजार मूल्य क्या होता है, देखिए जैसे सब्जी सब्जी मार्केट में आप जाते हैं तो क्या होता है, किसी चीज़ का मूल्य एक निश्चित है ना, जैसे दो मिनट के बाद किसी चीज़ का मूल्य बढ़ जाता है, फिर कम हो जाता है, फिर बढ़ जाता है, चेंजेस होते रहते हैं। ये क्या होता है, अल्पकालीन मूल्य होता है, अति अल्पकालीन मूल्य। फिर है नॉर्मल मूल्य होता है, ये दीर्घकालीन मूल्य होता है, लंबे समय तक वैसे ही रहता है। ठीक है, फिर है आपका बाजार मूल्य में मांग और पूर्ति दोनों में क्या होता है, अस्थायी संतुलन होता है, क्योंकि चेंज होते रहता है और यहाँ पर स्थायी संतुलन होता है। फिर है बाजार मूल्य में क्या होता है, सक्रिय प्रभाव होता है मांग का, और सामान्य मूल्य में पूर्ति का अधिक प्रभाव होता है। बाजार मूल्य क्या होता है, मार्केट में किसी समय प्रचलित होता है वास्तविक मूल्य, लेकिन सामान्य मूल्य केवल कल्पना होता है, ये व्यवहार में आपको देखने को नहीं मिलेगा। आप इसमें ग्राफ बना देंगे तो और ज़्यादा बेटर है आपका, है ना। उसके बाद है एकाधिकार एवं एकाधिकृत प्रतियोगिता में अंतर। एकाधिकार क्या होता है और एकाधिकृत प्रतियोगिता क्या होती है। अब देखो, एकाधिकार में केवल एक फर्म होती है और एकाधिकृत प्रतियोगिता में अनेक फर्में होती हैं। और एकाधिकार में एक समान वस्तु का उत्पादन किया जाता है और एकाधिकृत प्रतियोगिता में विभेदीकृत मतलब अलग अलग वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है। फिर है वस्तु के निकट स्थानापन्न का अभाव पाया जाता है, क्योंकि एकाधिकार में क्या होता है, स्थानापन्न वस्तुएं नहीं पाई जाती हैं, लेकिन एकाधिकृत प्रतियोगिता में क्या होता है, बहुत सारे फर्में होती है तो क्या होती है, स्थानापन्न वस्तुएं होती है। फिर है एकाधिकार में कीमत विभेद संभव हो सकता है, क्योंकि एक फर्म होती है तो अलग अलग वस्तु को अलग अलग प्राइस में, मतलब अलग अलग व्यक्ति को अलग, लेकिन एकाधिक प्रतियोगिता में कीमत विभेद का महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारी फर्में होती हैं। एकाधिकार में विक्रय लागतों का कोई महत्व नहीं रहता, नई फर्मों के प्रवेश पर प्रतिबंध रहता है। विक्रय लागतों को क्या होता है, महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है, क्योंकि नई प्रवेश करने की स्वतंत्रता होती है। फिर है पूर्ण प्रतियोगिता में मूल्य निर्धारण को निम्नलिखित बिंदुओं के अंतर्गत स्पष्ट। अब देखो वस्तु की मांग, वस्तु की मांग क्या होती है, कोई किसी वस्तु को उपभोक्ताओं द्वारा मांगी जाती है और उस समय उस निहित उपयोगिता के कारण आप वस्तु की मांग करेगा तो उपयोगिता होगी तभी तो करेगा ना, उस वस्तु के लिए कितना मूल्य देगा उसकी उपयोगिता पर निर्भर करता है, है ना। सीमांत उपयोगिता में अधिक मूल्य नहीं देगा, इस प्रकार क्या होता है, ये आपका वस्तु का मांग होता है। फिर है आपकी वस्तु की पूर्ति किसी समय में उत्पादक के द्वारा की जाती है। वस्तु के उत्पादन में चूंकि मतलब जितना रेट रहेगा उसमें उसको कितना सप्लाई करना है ये होता है। चूंकि उत्पादकों को क्या होती है, कुछ लागतें वहन करनी पड़ती है, इसलिए वह अपनी वस्तु का मूल्य कम से कम सीमांत लागत के बराबर अवश्य प्राप्त करना चाहेंगे। फिर है मांग एवं पूर्ति का संतुलन। उपभोक्ता वस्तु की उपभोक्ता वस्तु की कीमत उसकी सीमांत उपयोगिता से अधिक नहीं देगा, ठीक है। फिर क्या है उत्पादक वस्तु, देखो जहाँ पर क्या होता है, वस्तु की पूर्ति, वस्तु का मांग, दोनों जो रेखा, देखो जैसे वस्तु की रेखा के, देखो वस्तु की मांग, जो, जो मांग होता है ना, जो हमेशा बोलते हैं ना डिमांड कर्व होता है, मांग रेखा, वो क्या होता है, दाएँ से बाएँ, है ना, वो होता है, वो क्या होता है डिमांड कर्व आपका हमेशा, सॉरी बायां से दायां होता है, ठीक है। हमेशा जो डिमांड कर्व होता है वो बायां से दायां और स्लोप झुकता है, और जो सप्लाई रेखा होता है वो इधर से क्रॉस, दोनों रेखा जहाँ पे एक दूसरे को क्रॉस करती है, है ना, जहाँ पे मूल्य मांग और पूर्ति आपकी बराबर हो जाती है, वहाँ पे क्या होता है, मांग पूर्ति में संतुलन हो जाता है, ठीक है। आप क्या करेंगे इसके लिए ग्राफ, एक ग्राफ बना सकते हैं या तो आप तीन ग्राफ भी यूज़ कर सकते हैं, तो उसको आप बना लेंगे। फिर है बाजार के विस्तार को प्रभावित करने वाले तत्वों का वर्णन कीजिए। वस्तु के गुण तथा और वस्तु के देश की आंतरिक दशाएं। अब वस्तु के गुण, वस्तु की विस्तृत मांग। अब यदि क्या होता है, किसी वस्तु के बाजार का विस्तृत अथवा संकुचित होना उस वस्तु के मांग पर निर्भर करेगा। जितनी मांग अधिक विस्तृत होगी उस वस्तु का बाजार उतना ही क्या होगा, विस्तृत होगा। उदाहरण के लिए गेहूं, सोना, चांदी तो उसमें विश्वव्यापी है इसका, इसलिए बाजार क्या है, अंतर्राष्ट्रीय। फिर है वस्तु की पर्याप्त पूर्ति। अब वस्तु के बाजार विस्तार के लिए वस्तु की पूर्ति मांग के अनुरूप होनी आवश्यक है। यदि मांग अधिक है पूर्ति कम है तब वस्तु का बाजार विस्तृत नहीं होगा। फिर है वस्तु का टिकाऊपन। वस्तुओं का टिकाऊ, टिकाऊ वस्तुओं का बाजार क्षेत्र विस्तृत होता है। इसके विपरीत शीघ्र नष्ट होने वाली वस्तुओं का बाजार संकुचित होता है। सोना चांद, सोना व चांदी का बाजार दूध व सब्जी के बाजार से अधिक विस्तृत होता है। फिर है वस्तु के बाजार के विस्तार को देश की आंतरिक दशाएं निम्न प्रभावित करती है, ठीक है। जैसे अंतर्राष्ट्रीय मैत्री सहयोग, किसी वस्तु को बाजार विस्तृत होने के लिए विभिन्न राष्ट्रों में परस्पर क्या होनी चाहिए, सहयोग, मित्रता की भावना होनी चाहिए। आयात निर्यात को प्रोत्साहित करता है। फिर यातायात के साधन, उत्तम संचार व्यवस्था। यदि देश में यातायात के साधन अच्छे हैं, विकसित उपलब्ध साधन हैं तो विस्तार होता है, क्योंकि इन साधनों के द्वारा किसी एक साथ एक स्थान विशेष पर उत्पन्न वस्तु को न केवल स्थानीय वरन देश भी। देश में शांति सुरक्षा, जब देश में सर्वत्र शांति एवं सुरक्षा होती है तथा शासन व्यवस्था उत्तम होती है तब व्यापारियों में क्या होती है, व्यापार के प्रति उत्साह बना रहता है, जिससे उसका बाजार क्या होता है, विस्तृत होता है। धन्यवाद।